गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। तो जैसा कि आपको पता है, हमारा नीति के दोहे चैप्टर जो मैंने आपको कराया है, आज हम उसका अभ्यास कार्य करेंगे बेटा। तो आपको पेज नंबर 87 में बेटा पठन एवं लेखन कौशल के एक वाक्य में उत्तर लिखने हैं, ये आपको अपनी बुक में ही करने हैं। तो अच्छे स्वभाव वाले लोगों पर किसका असर नहीं होता? अच्छे स्वभाव वाले व्यक्ति पर बुरी संगति का कोई असर नहीं होता। ऐसे ही मक्खन को मथने पर क्या होता है? मक्खन को मथने पर दही से मक्खन अलग हो जाता है। कवि ने किसका अधिक होना अच्छा नहीं बताया है? अधिक बोलना, अधिक चुप रहना, अधिक बरसना और अधिक धूप का अच्छा नहीं बताया है। किसी कार्य को करने के बारे में कवि ने क्या कहा है? कवि ने किसी कार्य को करने के बारे में देर न करने को कहा है बेटा। फिर विस्तार वाले क्वेश्चन आंसर्स हैं बेटा आपके। गुरु का महत्व किस रूप में बताया गया है? तो कवि ने गुरु के महत्व को बताते हुए कहा है कि यदि पूरी धरती क्या बन जाए, कागज बन जाए, जंगल के वृक्षों को लेखनी बना दिया जाए या समुद्र के जल को स्याही बना दिया जाए तो भी गुरु के गुण को लिखा नहीं जा सकता। किसी भी कार्य को तुरंत क्यों करना चाहिए? क्योंकि परिस्थितियां बदलती रहती हैं, यह पता नहीं चलता कि कब मुसीबत आ जाए, इसीलिए काम को तुरंत करना चाहिए। हमें दूसरों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए बेटा? हमें दूसरों के साथ हमेशा अच्छा व्यवहार करना चाहिए, उनका मुसीबत में साथ देना चाहिए, उनके अच्छे गुणों को अपनाना चाहिए। कवि के अनुसार सच्चा मित्र कौन है? ऑप्शनल है बेटा, सही विकल्प पर आपको जो है राइट लगाना है। तो मुसीबत में मदद करे जो, वो हमारा क्या होता है? सच्चा मित्र होता है। इसके बाद है बेटा, कवि ने सातों समुद्र के जल को बनाने की बात कही है। क्या बनाने की बात कही है? स्याही, शरबत, बर्फ या उपरोक्त सभी? तो स्याही। कवि के अनुसार किसका गुण नहीं लिखा जा सकता बेटा? मित्र का, पिता का, भाई का या गुरु का? तो गुरु का गुण नहीं लिखा जा सकता। समान भाव वाले दोहे की पंक्ति लिखनी है फिर आपको। सात समुंदर की स्याही से भी गुण नहीं लिखा जा सकता गुरु का। तो सात समुंदर ये आप अपनी बुक में से आप कर सकते हो, बाकी आप इस वीडियो में से भी देखकर लिख सकते हो बेटा। मैंने यहाँ इनके आंसर्स लिख दिए हैं। फिर आपको निम्नलिखित दोहे का अर्थ लिखना है। तो मैंने आपके पास पहले ही एक वीडियो में लिंक शेयर कर दिया है कि बोली एक अमोल है, जो कोई बोली जानी, ये तराजू तोलिए तब मुख बाहर आनी। तो बोली क्या है? एक हमारी अमूल्य है, इसका कोई मोल नहीं है, जो कोई ये बोलता है वही इसका मोल जान सकता है।
तो जब भी हम कोई शब्द बोलते हैं तो हमें अपने हृदय के तराजू में उन्हें तोल लेना चाहिए मतलब सोच समझ कर बोलना चाहिए। तब हमारे मुख से वो शब्द बाहर आने चाहिए, क्योंकि पता नहीं चलता कि किसको हमारी कौन सी बात बुरी लग जाए। निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द चुनकर आपने लिखने हैं बेटा शब्द संपदा में। अध्यापक मित्र ये आपके शब्द दिए हुए हैं तो इनमें आपके पर्यायवाची हैं आगे। देखिए, जैसे भुजंग का क्या होगा तो पीछे से ही आपने देखकर लिखना है सर्प विष धर, सॉरी विषधर होगा। सर्प विषधर, विष तो जहर होता है, ठीक है। विष जहर हलाहल, ठीक है बेटा। समुद्र जलधि सागर, मुख आनन बदन, मीत सखा मित्र, गुरु अध्यापक शिक्षक। फिर है निम्नलिखित तद्भव शब्दों के तत्सम रूप लिखिए। दही दधि, मीत मित्र, प्रलय प्रलय, धरती धरित्री, सात सप्त, गुण गुण, अमोल अमूल्य। माखन को नवनीत भी कहते हैं बेटा और मक्खन भी कहते हैं। फिर पाठ आधारित व्याकरण। जिस शब्द से किसी कार्य के करने या होने का पता चलता है उसे क्रिया कहते हैं। जैसे अधिक बोलना अच्छा नहीं होता। इस वाक्य में खेलना, बोलना शब्द क्रिया है। इसमें गलत लिख दिया है किसी ने, खेलना यहाँ बोलना आएगा बेटा। निम्नलिखित वाक्यों से क्रिया शब्द छांट कर लिखिए। तो आपको नीचे शब्द दिए हुए हैं, जैसे निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया शब्द है, चंदन के वृक्ष पर सर्प लिपटे रहते हैं, तो क्रिया क्या है यहाँ? लिपटना, ठीक है। तो आप लिपटे करेंगे। किसी कार्य को कल पर नहीं टालना चाहिए, तो यहाँ क्रिया क्या है? टालना। गुरु का गुण नहीं लिखा जा सकता, लिखा, लिखना भी क्रिया है और जाना भी क्या है? क्रिया। सच्चा मित्र वह है जो विपत्ति में मदद करता है, तो मदद, ठीक है, करता। हमें कुछ भी बोलने से पहले सोचना समझना चाहिए, तो बोलना और सोचना समझना क्या होता है? क्रिया होती है। उचित कारक चिन्ह से रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है बेटा। कारक चिन्ह क्या होते हैं ये अभी आप अपनी फिफ्थ और सिक्स्थ क्लास में पढ़ोगे। में, पर, कुछ, ये सब के, का, के, की, ये सब क्या होते हैं? कारक चिन्ह होते हैं। तो अच्छे स्वभाव वालों डैश बुरी संगति प्रभाव नहीं पड़ता, तो अच्छे स्वभाव वालों पर बुरी संगति का प्रभाव नहीं पड़ता। मथने पर दही और मही अलग हो जाते हैं, दही और छाछ, मक्खन। बुरे लोग अच्छे लोगों को हानि नहीं पहुँचा पाते। हमें हर कार्य समय पर कभी पूरा करना चाहिए। फिर बेटा आपकी एक्टिविटी है, ये आप अपने आप करेंगे। कबीर जी के और रहीम जी के आप कोई नीति परक दोहे लिख सकते हैं, आप यूट्यूब चैनल से या फिर गूगल से सर्च करके वो अपनी नोटबुक में लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। ठीक है? तो आपकी कक्षा में कुछ बहुत अच्छे बच्चे होंगे और कुछ शरारती होंगे। आप कैसे हैं? दूसरों बच्चों के बारे में आप जो सोचते हैं उसे पचास शब्दों में लिखिए। आपका कोई दोस्त है या कक्षा में कोई शरारती बच्चा है तो आप उसके बारे में अपनी रफ नोटबुक में लिख सकते हैं और मेरे पास सेंड कर सकते हैं बेटा। फिर या इसमें आपको कुछ संकेत बिंदु दिए हुए हैं चित्र को देखकर अपने मन में उठने वाले आपको विचार लिखने हैं। ये पिक्चर दी हुई है, आप देख रहे हो किसान की गाड़ी पलटी हुई है, दो सैनिक चोर के पीछे भाग रहे हैं। तो इसमें आपको एक कहानी लिखनी है, आप अपने मन से भी लिख सकते हो, बाकी मैंने लिखी भी है। ठीक है, तो आपको ये अपने मन से भी लिख सकते हैं बेटा और यहाँ से भी लिख सकते हो। तो आपको अपना ये बुक वर्क कंप्लीट करना है आज, और आपकी जो बुक में हैंडराइटिंग है वो साफ सुंदर होनी चाहिए। धन्यवाद बेटा।